गाँव डिंगसरा श्री योगेश्वर कृष्ण गौशाला में श्री मद गो भागवत संगीतमय कथा आयोजित। गाँव डिंगसरा की श्री योगेश्वर कृष्ण गौशाला में श्रीमद गो भागवत कथा ज्ञान यज्ञ में शनिवार को लाडली किशोरी वृंदावन ने संगीतमय कथा का वाचन किया। लाडली किशोरी ने कहा कि गो कथा सुनने से मन व विचारों में पवित्रता आती है। विचार पवित्र बनने पर ही समाज में वसुदेव कुटुंब की भावना आती है। उन्होंने कहा कि मानव हित के लिए हमें मनुष्य जीवन मिला है, जिसमें हमें हर जीव के लिए हितकारी कार्य करते हुए पुण्य का भागी बनना चाहिए। इस दौरान सतलुज पब्लिक स्कूल के मैनेजिंग डायरेक्टर रमन कुमार राणा व उनकी धर्मपत्नी ने कथावाचक को शॉल उड़ाकर उनका सम्मान किया और उन्हें इस दौरान यहाँ उपस्थित कथावाचक ने स्मृति चिन्ह देकर उनको सम्मानित भी किया। जरूरत यहाँ इस दौरान कथावाचक ने कहा कि जरूरतमंद व बीमारी के लिए दवाई दिलवाना व आर्थिक मदद करना सबसे बड़ा दान है, इसलिए गौमाता की सेवा के साथ बीमार पशु अथवा मनुष्य के लिए एकजुटता के साथ आगे आकर निस्वार्थ भाव से कार्य करें। उन्होंने बताया कि गौ सेवा ही उत्तम सेवा है, इससे मनुष्य के पाप कट जाते हैं और मनुष्य पुण्य का भागी बनता है। उन्होंने कहा कि भगवान श्री कृष्ण ने भी प्रेम किया था, उनका प्रेम और उनके भक्तों के प्रति प्रगाढ़ प्रगाढ़ था, इसलिए हमें आपस में सभी के साथ प्रेम भाव रखना चाहिए। कथा के दौरान कलाकारों ने भव्य भगवान श्री कृष्ण व सुदामा की भाव विभोर कर देने वाली सुंदर झांकी प्रस्तुत कर गो भक्तों का मन मोह लिया। इस अवसर पर रिसाल सिंह, सरपंच सुभाष मूंड, मांगेराम, अमर सिंह, अजय पाल, चैनू सिंह, जसवंत सहित अनेक श्रद्धालु मौजूद रहे। भट्टू कलां के राजकीय महाविद्यालय में वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता हुई आयोजित। राजकीय महाविद्यालय भट्टू कलां में वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता के अंतर्गत शनिवार को 3000 मीटर लड़कियों व 5000 मीटर लड़कों की दौड़ आयोजित की गई। इसमें लड़कियों की दौड़ में कविता ने प्रथम, शालू द्वितीय और पूजा तृतीय स्थान पर रही। लड़कों की दौड़ में पवन ने प्रथम, राहुल ने द्वितीय और कमल ने तृतीय स्थान प्राप्त किया। खेल प्रभारी डॉक्टर रविंद्र भुम्बक ने विद्यार्थियों को, खिलाड़ियों को प्रोत्साहित किया और उन्होंने कहा कि खेल शारीरिक व मानसिक रूप से हमें मजबूत करता है, इसलिए हमें अपने शिक्षा के साथ साथ खेलों में भी सुचारू रूप से भागीदारी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि आजकल खेलों में भी हम अपना भविष्य संवार सकते हैं। इस मौके पर प्राध्यापक राजेश कुमार, अनिल कुमार, हरीश, अनिल सहित अनेक स्टाफ सदस्य व विद्यार्थी मौजूद रहे।
राजकीय माध्यमिक विद्यालय सूलीखेड़ा में स्कूल प्रबंधन समिति की हुई ट्रेनिंग। गाँव सूलीखेड़ा के राजकीय माध्यमिक विद्यालय में शनिवार को स्कूल प्रबंधन समिति की तीसरे चरण की ट्रेनिंग का आयोजन हुआ। ट्रेनिंग में उपस्थित एबीआरसी रोशनी देवी ने स्कूल के प्रबंधन व विकास में समिति के योगदान, बच्चों का सीखना व परिणाम, समिति की बैठकों को प्रभावशाली बनाना, बच्चों की पढ़ाई और अन्य सुख सुविधाओं के लिए समिति का योगदान, नए स्तर में बच्चों के नामांकन और उनकी उपस्थिति में समिति का सहयोग, विद्यालय पोर्टल, स्कूल प्रबंधन समिति पोर्टल के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई। ट्रेनिंग में उपस्थित सभी जनों का मुख्य अध्यापक जयदेव भारद्वाज ने स्वागत किया व स्कूल के बारे में उन्हें विस्तार से जानकारी दी। उन्होंने बताया कि स्कूल में पीटीआई अध्यापक और संस्कृत अध्यापक भी आ चुके हैं। अब हमारे विद्यालय में केवल एक कला अध्यापक का पद रिक्त रहा है, इसलिए हमारा कर्तव्य बनता है कि हमारे स्कूल में नए स्तर से ज़्यादा से ज़्यादा नामांकन किया जाए ताकि सरकारी स्कूल को बनाए रखना रखा जा सके और सरकारी स्कूल होगा तभी बच्चों का दाखिला लेने की सुविधा मिलेगी, तभी बच्चों का सर्वांगीण विकास होगा। सरकारी स्कूल रहेंगे तो बच्चों को रोजगार मिलने की संभावना भी बढ़ेगी और हमारा प्रयास सरकारी स्कूलों में नामांकन बढ़ाने का होना चाहिए। इस मौके पर समिति प्रधान मोनू रानी, सोनिया प्रजापत, राजेश कुमार, कृष्ण कुमार, लादू रामबाना, संजय कुमार, अशोक कुमार, कुलदीप सिंह, सुरेंद्र कुमार, मैना देवी, संतोष, विजय मोहन बेनीवाल, मनवीर मूंड, पूजा, सुखवीर, ममता, कविता, रोशनी, गुरु गुरमीत कौर, अनिल कुमार, जयप्रकाश सहित अनेक स्कूल स्टाफ सदस्य उपस्थित रहे। रतिया पुलिस ने किया 900 ग्राम डोडा चूरा पोस्त बरामद, एक के खिलाफ मामला दर्ज। रतिया पुलिस ने गश्त के दौरान टोहाना रोड, शेरगढ़ ढाणी, जाखनदादी से 900 ग्राम डोडा चूरा पोस्त बरामद कर आरोपी सुभाष के खिलाफ मामला दर्ज किया है। शनिवार को मिली जानकारी अनुसार पुलिस जब गश्त पर थी तो आरोपी सुभाष पॉलीथीन बैग सहित आता दिखाई दिया। सामने पुलिस को देख वह भागा, जब उसका पीछा किया तो वह बैग गिरा फरार हो गया। पुलिस ने उक्त बैग से 900 ग्राम डोडा चूरा पोस्त बरामद कर आरोपी के खिलाफ मादक पदार्थ अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। बादलगढ़ से युवक गायब, पुलिस ने किया मामला दर्ज। रतिया थाना के अंतर्गत गांव बादलगढ़ से मजदूरी का कार्य करने वाला एक युवक गायब हो गया। शनिवार को मिली जानकारी अनुसार रतिया पुलिस ने उसके पिता बबलू की शिकायत पर गुमशुदगी का मामला दर्ज कर गायब हुए उसके पुत्र गुलाब सिंह की तलाश शुरू कर दी है। पुलिस को दी शिकायत में बिल्लू निवासी बादलगढ़ ने बताया कि गुलाब उसका छोटा बेटा है जो जाखल में मजदूरी का कार्य करता है। वह 9 जनवरी को घर से गया तो वापस नहीं लौटा। उसने अपने स्तर पर उसकी अनेक स्थानों पर तलाश की, लेकिन जब कोई सुराग नहीं लगा तो उसने पुलिस को शिकायत कर उसकी तलाश की गुहार लगाई है। पुलिस ने गुमशुदगी का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी।